नमस्कार, मैं प्रज्ञा धर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। पाकिस्तान में एक एक करके भारत के दुश्मन ढेर हो रहे हैं। ताजा घटना में आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के सरगना मसूद अजहर को करीब माने जाने वाले मौलाना रहीमुल्ला तारिक को मौत के घाट उतार दिया गया है। मौलाना भारत के खिलाफ एक रैली में जहर उगलने का लिए जा रहे थे। इसी दौरान कुछ अज्ञात लोगों ने उसे गोलियों से भून दिया। पुलिस के मुताबिक कराची के ओरंगी शहर में एक सभा को संबोधित करने के दौरान उसे भून दिया गया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami टनल हादसे का जायजा लेने के लिए सोमवार को उत्तरकाशी पहुँचे। यहाँ उन्होंने उत्तरकाशी यमुनोत्री मार्ग पर स्थित सिलक्यारा सुरंग में हुए भूमि धसाव का स्थलीय निरीक्षण किया। सीएम धामी कल से चल रहे राहत एवं बचाव कार्यों की समीक्षा करने सिलक्यारा पहुँचे हैं। दीपावली के दिन रविवार को उत्तरकाशी यमुनोत्री राष्ट्रीय राजमार्ग पर निर्माणाधीन सुरंग के अंदर भूस्खलन के चलते सुरंग का एक हिस्सा धंस गया था, जिसमें चालीस मजदूर फंस गए। दिल्ली में प्रतिबंध के बावजूद दिवाली के दिन हुई आतिशबाजी के कारण सोमवार को प्रदूषण का स्तर फिर काफी बढ़ गया और सुबह धुंध छाया रहा। शहर में रविवार को दीपावली के दिन आठ वर्षों में सबसे बेहतर वायु गुणवत्ता दर्ज की गई थी। इस दौरान 24 घंटे का औसत वायु गुणवत्ता सूचकांक अपराह्न चार बजे दो सौ अठारह दर्ज किया गया था। हालाँकि रविवार देर रात तक आतिशबाजी होने से कम तापमान के बीच प्रदूषण के स्तर में बढ़ोतरी हुई। सुबह सात बजे एक्यूआई दो सौ पचहत्तर पर था। शादीपुर तीन सौ पंद्रह, आयानगर तीन सौ ग्यारह, लोधी रोड तीन सौ आठ, पूसा तीन सौ पचपन और जहांगीरपुरी तीन सौ तैंतीस सहित कुछ क्षेत्रों में प्रदूषण का स्तर बेहद खराब श्रेणी में पहुँच गया। विरूपाक्ष मंदिर के अंदर ऐतिहासिक स्तंभ के साथ छेड़छाड़ के बाद विवाद खड़ा हो गया है। कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया के एक हालिया कार्यक्रम के दौरान एक झंडा बांधने के लिए ऐतिहासिक स्तंभ पर ड्रिलिंग मशीन से छेद किया गया। बता दें कि हम्पी यूनेस्को विरासत स्थल सूची में आता है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अधिकारियों ने बंदोबस्ती विभाग के अधिकारियों को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण मांगा है। Chhattisgarh vidhansabha चुनाव के मद्देनजर पीएम मोदी राज्य के मुंगेली पहुँचे और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस की विदाई का समय आ गया है। छत्तीसगढ़ में सीएम खुद हार रहे हैं। इतना ही नहीं, पीएम मोदी ने दावा करते हुए कहा कि तीन दिसंबर को यहाँ बीजेपी आएगी। पीएम पीएम का कहना है कि मुख्यमंत्री के खिलाफ हर एक घर में गुस्सा है। कांग्रेस के नेता दिल्ली से आकर झूठी बात करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ के मुंगेली में कहा कि देव दिवाली पर कांग्रेस कहीं नहीं नजर आएगी। सीएम के बेटे सुपर सीएम हैं। दिवाली समारोह के बाद वायु गुणवत्ता सूचकांक खराब श्रेणी में आने से मुंबई में धुंध की परत छा गई। System of air quality and weather forecasting and research के अनुसार शहर का समग्र एक्यूआई दो सौ चौंतीस दर्ज किया गया, जो खराब श्रेणी में आता है। S F A R India के अनुसार बोरीवली क्षेत्र की वायु गुणवत्ता तीन सौ सात रही, जबकि काला नगर की तीन सौ बारह दर्ज की गई। चेंबूर में एक्यूआई तीन सौ चौंतीस दर्ज की गई और वर्ली क्षेत्र की वायु गुणवत्ता एक सौ चौंतीस दर्ज की गई। यहाँ दीपावली की रात लोगों द्वारा भारी आतिशबाजी करने के बाद हुआ है। शिवाजी पार्क के दृश्यों में बड़ी संख्या में मौज मस्ती कर रहे लोगों को पटाखे जलाते हुए देखा गया। इस सप्ताह की शुरुआत में शहर का समग्र एक्यूआई मध्यम श्रेणी के अंतर्गत एक सौ उनचास था।
रविवार 12 नवंबर को विक्रम संवत 2080 की शुरुआत के मौके पर शाम में एक घंटे के लिए बाजार ओपन हुआ। बाजार में मुहूर्त ट्रेडिंग की शुरुआत शाम के छह बजकर पंद्रह मिनट पर हुई। उससे पहले शाम के छह बजे आठ मिनट का प्री ओपन सेशन रखा गया। अंत में सात बजकर पंद्रह मिनट पर बाजार बंद हुआ। इस बार भी मुहूर्त ट्रेडिंग में दोनों प्रमुख घरेलू सूचकांक बीएसई सेंसेक्स और एनएसई निफ्टी बढ़त के साथ बंद हुए। बाजार ने मुहूर्त ट्रेडिंग की शुरुआत शानदार तेजी के साथ की। सेंसेक्स और निफ्टी करीब एक एक फीसदी की बढ़त के साथ ओपन हुआ। पूरे कारोबार में बाजार ग्रीन जोन में रहा। साउथ के popular rumoured couple Rashmika Mandanna और विजय देवरकोंडा को लेकर अब फैंस का दावा है कि उन दोनों ने कल साथ में दिवाली का जश्न मनाया है और इनकी ये चोरी सोशल मीडिया से पकड़ी गई है। दरअसल इनके दिवाली सेलिब्रेशन की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। विजय ने अपनी फैमिली के साथ फेस्टिवल मनाते हुए अपने सोशल मीडिया अकाउंट से तीन तस्वीरें शेयर की है और फैंस को भी शुभकामनाएं दी है। दूसरी ओर रश्मिका ने अपने अकाउंट से अपनी एक फोटो पोस्ट कर फैंस को दिवाली विश की। हालांकि दोनों की ही पोस्ट की गई फोटोज में ये रूमर्ड कपल कहीं साथ नजर नहीं आए, लेकिन फिर भी सभी समझ गए कि ये दोनों कल साथ ही थे। भारतीय थल सेना ने जम्मू कश्मीर के पूंछ जिले में नियंत्रण रेखा पर रविवार को दीपावली के अवसर पर अपने पाकिस्तानी समकक्षों के साथ मिठाइयों का आदान प्रदान किया। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। अधिकारियों ने बताया कि हालांकि अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर दोनों पक्षों के बीच मिठाइयों के आदान प्रदान के दौरान पिछले वर्षों जैसा उत्साह देखने को नहीं मिला। हाल में पाकिस्तान की तरफ से संघर्ष विराम का उल्लंघन करने की घटना इसके लिए जिम्मेदार रही, जिसमें सीमा सुरक्षा बल का एक जवान शहीद हो गया था। राजस्थान में विधानसभा चुनाव प्रचार जोर पकड़ने लगा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही पश्चिमी से लेकर पूर्वी राजस्थान में भाजपा के प्रचार अभियान में शंखनाद करने वाले हैं। जयपुर और जोधपुर में मतदान से दो दिन पहले मोदी के रोड शो भी होंगे। वोटिंग से दस दिन पहले प्रधानमंत्री मोदी के राजस्थान में छह से ज्यादा दौरे होंगे। इस दौरान वो एक दिन में दो जनसभाओं को भी संबोधित करेंगे। यदि आपकी चुनाव ड्यूटी लगी है और आप संयोग से बीमार पड़ गए तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसे में आपका निःशुल्क इलाज निर्वाचन आयोग ही कराएगा। इसके लिए छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले के सभी सरकारी अस्पताल चिन्हित हैं। साथ ही अगर बीमारी गंभीर है और जरूरत पड़ी तो रायपुर के चार बड़े अस्पताल में भी इलाज की सुविधा मिलेगी। इतना ही नहीं, यदि जरूरत पड़ी तो हैदराबाद और विशाखापट्टनम के एक एक अस्पताल को भी चिन्हित किया गया और यहाँ भी इलाज की सुविधा मिलेगी। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से एक आदेश जारी किया गया है। देश के तेल तिलहन बाजारों में बीते सप्ताह मूंगफली तेल तिलहन की कीमतों में गिरावट आई। इसके अलावा बाकी सभी तेल तिलहनों के भाव में मजबूती देखी गई। बाजार सूत्रों ने बताया कि मूंगफली में गिरावट का कारण सस्ते आयोजित खाद्य तेलों के मुकाबले मूंगफली तेल तिलहन का भाव लगभग दोगुना होना है, जिसकी वजह से लिवाली प्रभावित हुई है। दूसरी ओर विदेशी बाजारों में सोयाबीन डीजल तेल के दाम में समीक्षाधीन सप्ताह में सुधार हुआ है, जिसका सकारात्मक असर बाकी तेल तिलहनों पर रहा। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व धुरंधर खिलाड़ी वीरेंद्र सहवाग समेत तीन पूर्व क्रिकेटरों को आईसीसी हॉल ऑफ फेम की जगह मिली है। खास लिस्ट में सहवाग के अलावा देश की पूर्व महिला क्रिकेटर डायना एडुलजी को भी शामिल किया गया है। इन दोनों खिलाड़ियों के अलावा श्रीलंकाई पूर्व कप्तान अरविंदा डी सिल्वा को भी खास सम्मान से नवाजा गया है। यह पहली बार नहीं है जब भारतीय खिलाड़ियों को आईसीसी से खास सम्मान से नवाजा गया है। सहवाग और एडुलजी से पहले खेल जगत में क्रिकेट के भगवान के रूप में मशहूर सचिन तेंदुलकर और मौजूदा समय में भारतीय टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ जैसे खिलाड़ियों को भी इस खास सम्मान से नवाजा जा चुका है।
दिवाली का त्योहार खत्म होने के बाद लोक आस्था का महापर्व छठ की तैयारियां तेज हो गई है। पटना के सभी घाटों पर युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। जिला प्रशासन की टीम लगातार छठ घाटों की निगरानी में लगी है। पटना डीए चंद्रशेखर सिंह ने सोमवार को गायघाट से लेकर दीदारगंज तक के घाटों का निरीक्षण किया और जरूरी दिशा निर्देश दिए। जिला प्रशासन की तरफ से लगातार छठ की तैयारियों पर नजर रखी जा रही है। उन्होंने बताया कि घाटों का निर्माण किया जा रहा है, उसके साथ ही साथ सभी घाटों पर बैरिकेटिंग की जा रही है। दिवाली पर हुई आतिशबाजी के बाद देश के सबसे प्रदूषित शहरों में बिहार का पटना रहा। हालांकि बाद में सोमवार की सुबह धूप निकलने पर एक्यूआई में गिरावट आई। बेगूसराय, छपरा, कटिहार, पटना, राजगीर समेत अन्य शहरों का वायु गुणवत्ता सूचकांक 300 से अधिक रिकॉर्ड किया गया। दिवाली के शाम पटना का वायु गुणवत्ता सूचकांक पीएम दो दशमलव पाँच का स्तर 400 से भी अधिक दर्ज किया गया था। सोमवार की सुबह वायु गुणवत्ता में मामूली सुधार देखने को मिला। हालांकि बेगूसराय में वायु गुणवत्ता सूचकांक बिहार में सर्वाधिक पीएम दो दशमलव पाँच का स्तर तीन सौ निन्यानवे रिकॉर्ड किया गया है। कृषि विभाग की ओर से बताया गया है कि राज्य सरकार ने वायु प्रदूषण रोकने और मिट्टी की उर्वरता की रक्षा के लिए पराली जलाने पर प्रतिबंध लगाया जा चुका है। किसानों को सख्त चेतावनी जारी की गई है, यदि वे पराली जलाते हैं तो सरकारी योजनाओं के तहत वित्तीय सहायता और सब्सिडी का लाभ नहीं दिया जाएगा। जिन किसानों को चिन्हित किया जाएगा उन पर कार्रवाई होगी। जिन किसानों के खिलाफ पराली जलाने के सबूत मिलेंगे उन पर सीआरपीसी की धारा एक सौ तैंतीस के तहत कार्रवाई शुरू की जाएगी और उनके नाम की सूची संबंधित ब्लॉक पर प्रकाशित कर दिया जाएगा। लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा में महज कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। इसको देखते हुए पटना में छठ घाट का काम तेजी से चल रहा है। आयुक्त कुमार रवि के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पटना जिला में सौ से अधिक घाट तैयार किए गए हैं। छठ यात्रियों को किसी तरह की कोई दिक्कत न हो, इसके लिए घाटों पर लाइटिंग, शौचालय, चेंजिंग रूम, पार्किंग आदि की भी व्यवस्था की गई है। पर्याप्त मात्रा में सभी घाटों पर पुलिस बल की तैनाती की गई है। गंगा के जलस्तर का जायजा लिया जा रहा, इसके बाद खतरनाक छठ घाट का भी चिन्हित किया जाएगा। बिहार लोक सेवा द्वारा दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए 5 नवंबर से रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, लेकिन इस रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया के दौरान बड़ी संख्या में एक समस्या सामने आई है। ऐसे में अभ्यर्थी बीपीएससी से रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में सुधार की मांग कर रहे हैं। इसके साथ ही शुक्रवार को दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहले दिन लगभग चौदह अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया है। वहीं अब दो दशमलव तीन लाख से ज्यादा अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। ब्रिटेन की चार दिवसीय यात्रा के दौरान विदेश मंत्री एस जयशंकर ने लंदन में बीएपीएस श्री स्वामी नारायण मंदिर में पूजा अर्चना करके दिवाली मनाई। इसके बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि भारत आज सबसे तेजी से बढ़ती बड़ी अर्थव्यवस्था, यहाँ नेतृत्व, दूरदर्शिता और सुशासन है। विदेश मंत्री जयशंकर ने रविवार को दस डाउनिंग स्ट्रीट में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक और उनकी पत्नी अक्षता मूर्ति से मुलाकात की और उन्हें दिवाली पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शुभकामनाएं दी और उन्हें भगवान गणेश की मूर्ति और भारतीय बल्लेबाज विराट द्वारा हस्ताक्षरित एक क्रिकेट बैट भी उपहार में दिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को उत्तर प्रदेश के अयोध्या में दीपोत्सव को अद्भुत, दिव्य और अविस्मरणीय बताया और समारोह की कुछ तस्वीरें साझा की। प्रधानमंत्री ने अपने आधिकारिक एक्स अकाउंट पर कहा कि पूरा देश अयोध्या में जलाए गए लाखों दियों से रोशन हो गया है। अद्भुत, अलौकिक और अविस्मरणीय लाखों दियों से जगमगा अयोध्या नगरी के भव्य दीपोत्सव से सारा देश प्रकाशमान हो रहा है। इससे निकलने वाली ऊर्जा पूरे भारत में नए उत्साह का संचार कर रही है। मेरी कामना है कि भगवान श्री राम सभी देशवासियों का कल्याण करें और मेरे परिवार के सभी सदस्यों के लिए प्रेरणा बने। जय सिया राम।
भारत इन दिनों साइंस की दुनिया में हर दिन नई सफलता की तलाश में है। चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग के बाद सूर्य मिशन भी पूरा हो गया है। गगनयान के लिए परीक्षण उड़ान भी पूरा हो गया है। बेंगलुरु में you are Rao satellite centre के निदेशक डॉक्टर एम शंकरन ने रविवार को बताया कि भारत की अंतरिक्ष अनुसंधान एजेंसी इसरो ने पृथ्वी के पड़ोसी ग्रहों पर अपनी नजरें जमा ली है। एनडीटीवी की रिपोर्ट के अनुसार उम्मीद है कि पांच साल के भीतर मंगल और शुक्र पर देश की उपस्थिति दर्ज हो जाएगी। डॉक्टर शंकरन, जो इसरो में उस पावर हाउस इकाई के प्रमुख है जो ऑर्बिट में मौजूद उपग्रहों के पीछे कार्य करता है, ने कुछ चुनौतियों की पहचान की है। पीएम किसान की पंद्रहवीं किस्त दो दिन बाद यानी पंद्रह नवंबर को किसानों के खाते में जाएगी। पीएम नरेंद्र मोदी खुद दो हजार रुपए की किस्त आठ करोड़ किसानों के खातों में डायरेक्ट ट्रांसफर करेंगे। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत रजिस्टर्ड बारह करोड़ किसानों में से चार करोड़ लाभार्थियों के लिए यह झटका है। सरकार ने अपात्रों पर लगाम लगाकर चार किस्तों में करीब छियालीस हजार करोड़ रुपए बचा लिए। समाजवादी पार्टी की मध्य प्रदेश में कोई बड़ी राजनीतिक जमीन नहीं है, फिर भी वह यहां हो रहे चुनाव में कांग्रेस और बीजेपी के बाद तीसरी बड़ी पार्टी बनने का सपना संजोए हुए है। सपा मुखिया अखिलेश यादव यहां लगातार पसीना बहा रहे हैं। सपा की रणनीति यहां कांग्रेस की उंगली पकड़कर खुद को मजबूत करने की थी, लेकिन ऐन मौके पर कांग्रेस ने सीटें न देकर सपा के मंसूबे में पानी फेर दिया। मध्य प्रदेश में बीजेपी और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर दिख रही है, लेकिन सपा भी अपने को इस मुकाबले में शामिल दिख रही है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों की बिकवाली का दौर जारी है। उन्होंने बढ़ती ब्याज दरों और पश्चिम एशिया में बुरा राजनीतिक तनाव के कारण इस महीने अब तक भारतीय बाजारों में 5,800 करोड़ रुपए से अधिक की बिकवाली की है। शेयर बाजार के आंकड़ों के मुताबिक एफपीआई ने अक्टूबर में चौबीस करोड़ रुपए और सितंबर में चौदह करोड़ रुपए निकाले। इससे पहले मार्च से अगस्त तक पिछले छह महीनों में एफपीआई लगातार भारतीय इक्विटी में खरीदारी कर रहे थे। शेयर बाजार के लिए संवत के साथ साल बदल चुका है, लेकिन आईपीओ के मामले में सरगर्मियों कम नहीं होने वाली है। आईपीआर के बाजार में पिछले कुछ महीने से लगातार डेवलपमेंट हो रहा है। एक के बाद एक कर बाजार में हाल फिलहाल में दर्जनों आईपीओ लॉन्च हुए हैं। नए नए आईपीओ के लॉन्च होने और बाजार में नए शेयरों की लिस्टिंग होने का यह सिलसिला आगे भी जारी रहने वाला है। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने गाजा पट्टी में इजरायली सैन्य बलों की कार्रवाई पर सवाल खड़ा किया है और तुरंत संघर्ष विराम की अपील की है। उन्होंने इशारे इशारे में उन सरकारों पर भी हमला बोला है जिन्होंने गाजा पट्टी में इजरायली सैन्य बलों की कार्रवाई का समर्थन किया है। सोमवार को प्रियंका गांधी ने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट पूर्व में ट्विटर पर पोस्ट कर गाजा पट्टी में बच्चों के हालात पर भी चिंता जताई है। उन्होंने लिखा है, कितनी निंदनीय और अपमानजनक घटना है। गाजा में दस हजार से अधिक लोग मारे गए, जिनमें से लगभग आधे बच्चे हैं। वायु प्रदूषण का बढ़ता स्तर लोगों को बीमार बना रहा है। इसकी वजह से सांस, स्किन ही नहीं आंखों की समस्याएं भी बढ़ रही हैं। डॉक्टर वायु प्रदूषण से आंखों को बचाने की सलाह दे रहे हैं। उनका कहना है कि पॉल्यूशन के चलते लोग ग्लूकोमा की बीमारी की चपेट में आ रहे हैं। ग्लूकोमा आंखों की एक ऐसी बीमारी है जिसमें आंखों की रोशनी कम हो जाती है। लंबे समय तक प्रदूषण में रहने वालों की आंखों में जलन, पानी आना, धुंधला दिखने जैसी समस्याएं होती है। इससे बाद में रोशनी कम होने का खतरा होता है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बेरोजगारी और महंगाई के मुद्दों को लेकर एक बार फिर मोदी सरकार को घेरा है। खड़गे ने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार और भारतीय।
कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बेरोजगारी और महंगाई के मुद्दों को लेकर एक बार फिर मोदी सरकार को घेरा है। खड़गे ने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार और भारतीय जनता पार्टी देश के युवाओं के सपनों को कुचल रही है। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि युवा देश में एकता और सद्भाव चाहते थे, लेकिन उन्हें नफरत और विभाजन मिला। उन्होंने दावा किया कि युवा भारत मोदी सरकार के विश्वासघात से तंग आ चुका है। हिंदू धर्म में छठ पर्व को विशेष महत्व दिया गया है। यह मुख्य रूप से भगवान सूर्य और माता छठी की उपासना के लिए समर्पित है। चार दिनों तक चलने वाले छठ महापर्व में सूर्य देव और छठी माता की उपासना करने में सभी दुख और दर्द दूर हो जाते हैं और परिवार में सुख समृद्धि आती है। बता दें कि छठ महापर्व नहाय खाए से शुरू होता है और चौथे दिन उदित होते सूर्य अर्घ्य देने के बाद इस पर्व का समापन होता है। देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। इन राज्यों में से एक राज्य तेलंगाना है, जहां 30 नवंबर को वोटिंग होनी है। इस बीच प्रदेश से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जो मतदाताओं से जुड़ी हुई है। मतदान से पहले जो खबर सामने आई है वो लोगों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई है। दरअसल तेलंगाना के गठन के बाद यह पहली बार है जब महिला मतदाताओं ने पुरुष मतदाताओं को पछाड़ दिया है। राज्य में इसको लेकर इतिहास बना है। तेलंगाना में चुनाव की तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सकीर हुसैन, गोलू कुमार, गुड़िया कुमारी मौर्य, रविशंकर, बाबूलाल मरांडी, सतीश कुमार, विजय राय, धनंजय कुमार, मदन कुमार मोदित, नौसद अंसारी, कृतिका राज, त्रिलोक कुमार, मनी राजकुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपकी दिवाली कैसी बीती? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।